Hello guys, welcome to Study Skill Success. Then यार आज की इस वीडियो को मैं स्टार्ट करूं उससे पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन दे देता हूं कि मैं neet 2021 की ऑल इंडिया कोटा की जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहेगी कैटेगरी वाइज उसकी वीडियो दे चुका हूं। इसके अलावा महाराष्ट्र स्टेट के 85% स्टेट कोटा की क्या कट ऑफ रहेगी उसकी वीडियो दे चुका हूं। और आज मैंने ऑल इंडिया में जितने भी एम्स है उनकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रह सकती है कैटेगरी वाइज उसकी भी वीडियो आपको दे दी है। इन तीनों वीडियोस की मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बना दी है neet 21 कट ऑफ को लेकर। वहां से जाके उस प्लेलिस्ट में जाके इन सारी सभी वीडियोस को आप देख सकते हैं और, और भी जो आने वाली वीडियोस है उनको आप देख सकते हैं स्टेट से रिलेटेड। ठीक है, तो अब बात करते हैं आज की हमारे इस वीडियो पर। तो neet 21 के Phase 2 का क्या मैटर रहेगा और क्या प्रोसेस रहेगा वो सारा कुछ आपको समझ में आ गया होगा। उस पर मैंने एक कंप्लीट वीडियो भी अपलोड की थी, होपफुली आप सबने वो वीडियो देख ली होगी। अब इसके अलावा यार स्टूडेंट्स की क्वेरी ये है कि सर हमें जो neet 21 का Phase 2 है उसका लिंक नहीं मिल रहा है, ना ही एनटीए की वेबसाइट पर और ना ही एनटीए की जो neet की स्पेशल वेबसाइट है उस पर। तो उसका लिंक हमें कहाँ से मिलेगा और कैसे, किस प्रकार से हमें neet 21 के Phase 2 का Registration करना है। तो यार जब लिंक अभी तक जनरेट ही नहीं हुआ तो आपको लिंक कहाँ से मिलेगा। जी हाँ, अभी तक एनटीए की तरफ से लिंक जनरेट नहीं हुआ है। मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बोला था, अब भी बोल रहा हूं कि जैसे ही एनटीए की तरफ से एक लिंक आता है उसकी एक प्रॉपर वीडियो आपको मिल जाएगी और इस पर भी आपको एक प्रॉपर वीडियो मिल जाएगी कि उस लिंक के थ्रू आपको Phase 2 का जो Registration है वो करना कैसे है। तो घबराइएगा मत, जैसे ही लिंक आएगा उसकी एक प्रॉपर वीडियो भी आपको मिल जाएगी और इसकी सारी प्रोसेस की स्टेप बाय स्टेप जो भी प्रोसेस रहेगा उसकी भी वीडियो आपको मिल जाएगी। ठीक है, तो अभी तक आपका लिंक जनरेट नहीं हुआ है, यानी कि सिंपल भाषा में बोला जाए तो अभी तक Phase 2 के जो Registration है वो स्टार्ट नहीं हुए हैं। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट का बोलना ये भी था कि सर क्या Phase 2 के Registration करना कंपलसरी है? जी हाँ, बिल्कुल कंपलसरी है। अगर आप Phase 2 के Registration नहीं करते हैं तो आपके एप्लीकेशन फॉर्म को कैंसिल कर दिया जाएगा। फिर आपने एग्ज़ाम दिया है नहीं दिया है, कितने नंबर है, वो कोई भी मैटर नहीं करेगा। Phase 2 आपके लिए कंपलसरी है। अगर आप Phase 2 के Registration नहीं करते हैं तो आपके एप्लीकेशन फॉर्म को ही कैंसिल कर दिया जाएगा। ठीक है, तो Phase 2 कीजिएगा। और इलेवंथ की मार्कशीट काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की नहीं मिल रही है तो अपने स्कूल से बात कीजिए यार। जो मैंने डॉक्यूमेंट्स बताए हैं ना पिछली वीडियो में, वो सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए होंगे। उनमें से एक भी डॉक्यूमेंट अगर आप मिस करते हैं तो आप Registration को कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। तो सारे डॉक्यूमेंट चाहिए। जब तक Registration स्टार्ट होता है तब तक आप अपने पूरे के पूरे डॉक्यूमेंट्स को जो है वो रेडी रखिएगा। बाकी और भी ऐसी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन एंड डिटेल्स की वीडियो आगे इस चैनल पर आती रहेगी, तो उसके लिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। बाकी मिलते हैं यार नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good luck and have a nice day.